नमस्कार, आप देख रहे हैं बिहार झारखंड का number one YouTube channel LiveCities और मैं हूं आपके साथ साहेब अली। राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के बड़े बेटे तेज प्रताप यादव की मुश्किलें अब बढ़ सकती हैं। हम ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि सूत्रों के हवाले से जो खबर आ रही है उसके मुताबिक ये है कि Rabri Devi और मीसा भारती को अगर हम छोड़ दें तो पूरी की पूरी पार्टी Tej Pratap Yadav पर कार्रवाई करने के मूड में है। राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक पटना में हुई। इस दौरान पार्टी के तमाम बड़े नेता वहां पर मौजूद रहे। नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav मौजूद रहे, Tej Pratap yadav भी उसमें मौजूद थे, Rabri Devi थीं और बाकी पार्टी के तमाम बड़े नेता मौजूद थे। अंदर जो चर्चा हुई है उस चर्चा में ये बातें निकल करके सामने आई कि Tej Pratap Yadav पर सभी कार्रवाई का मन बना रहे हैं। इसके साथ ही साथ जो समीक्षा हुई है लोकसभा चुनाव को लेकर के, उसमें यह बात सामने आई है कि पार्टी में भारी अनुशासनहीनता है, जिसको लेकर के कार्रवाई होनी जरूरी है। आपको याद होगा Tej Pratap Yadav, जी हां, लोकसभा चुनाव के दौरान वो अपनी ही पार्टी राष्ट्रीय जनता दल के खिलाफ खड़े हो गए थे। पहले लालू राबड़ी मोर्चा बनाया, उसके बाद उस मोर्चे के तहत अपने कैंडिडेट का ऐलान भी कर दिया और वो कैंडिडेट उन सीटों पर थे जहां पर राजद पहले से अपने उम्मीदवार उतारना चाहता था। सारण लोकसभा सीट थी जहां से चंद्रिका प्रसाद राय खड़े थे, राजद के कैंडिडेट, वहां से वो लगातार बगावत कर रहे थे और वो कह रहे थे कि उनको वहां से कैंडिडेट नहीं बनाया जाए। चंद्रिका प्रसाद राय Tej Pratap Yadav के रिश्ते में ससुर लगते हैं और पार्टी के सीनियर लीडर भी हैं। इन सब चीज़ों को लेकर के जब चुनाव में हार हुई तो उसमें कहीं ना कहीं ये बात भी सामने आ रही थी कि Tej Pratap Yadav की बगावत की वजह से ही चुनाव में पार्टी को हार का सामना करना पड़ा कई सीटों पर जहां पर वो जीत हासिल कर सकते थे, जैसे कि शिवहर, जहानाबाद और सारण में। इसके साथ ही साथ अब जो है कि पार्टी के कई बातों को लेकर के जो राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में जो फैसले हुए हैं, जो बातें हुई हैं, जो निष्कर्ष निकले हैं, उसमें यह माना जा रहा है कि Tej Pratap Yadav पर कार्रवाई हो सकती है। मनमुटाव की बातें सामने आ रही थी, खुद भाई भाई में मनमुटाव की बातें सामने आ रही, तेजस्वी और Tej Pratap Yadav के बीच में तकरार की बातें सामने आती रहती हैं अक्सर, और अभी भी मीडिया में ये चल रहा है कि अस्तित्व की लड़ाई पार्टी में चल रही है। जो विरोधी है वो भी लगातार आरोप लगाते हैं कि जो राष्ट्रीय जनता दल है वो अपने अंदर की लड़ाई से ही जूझ नहीं पा रहा सही से, और यही कारण है कि वो सही तरीके से परफॉर्म नहीं कर पा रहा है। लगातार ये कोशिशें जारी है कि जो लोकसभा चुनाव में हुआ वो विधानसभा चुनाव 2020 में न देखने को मिले। पार्टी का तेईसवां स्थापना दिवस पार्टी के प्रदेश कार्यालय पटना के RJD ऑफिस में मनाया जा रहा था। उस दौरान भी तमाम नेताओं ने जब अपने भाषण को दिया तो उस दौरान यही बातें सामने आई कि संघर्ष समिति का गठन होना चाहिए बूथ लेवल पर, क्योंकि हमारे जो कार्यकर्ता है, हमारे जो नेता है, वो पहले से शिथिल पड़ गए हैं और एक्टिव तौर पर वो काम नहीं कर रहे हैं। इसके साथ ही साथ ये भी कहा गया कि 2019 लोकसभा चुनाव में जितने भी ईवीएम पर सवाल उठाए गए वो सब कुछ गलत थे और मत बना था लोगों का सिर्फ और सिर्फ मोदी को वोट देने का। इन्हीं सब बातों को लेकर के ये चर्चा हुई। उसके एक दिन बाद शनिवार के दिन पटना के मौर्या होटल में राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक हुई, जिसमें ये बातें सामने आई कि तेज प्रताप यादव पर कार्रवाई हो सकती है। तेज प्रताप यादव के खिलाफ पार्टी के सभी नेताओं ने कार्रवाई का मन बना लिया है। Rabri Devi और मीसा भारती को छोड़ दें तो पार्टी के सभी नेता चाहते हैं कि अनुशासनहीनता के बाद कार्रवाई जरूरी है। अब देखने वाली बात होगी कि तेज प्रताप यादव आगे क्या कुछ करते हैं, क्योंकि उनकी राह आसान नहीं होने वाली है। आप LiveCities के साथ बने रहिए, हमको बिहार समेत देश दुनिया की तमाम खबरों से लगातार अपडेट रख रहे हैं। अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, Facebook पेज को लाइक नहीं किया तो लाइक करें और विस्तार से खबरों को पढ़ने के LiveCities डॉट इन पर जाएँ। धन्यवाद।